हांजी स्टुडेंट्स, आज दी इस वीडियो इच में ताड इना शेर करांगी प्लस टू क्लास दे लिए जडी ट्रांसलेशन इक टाइ जडी ताड इस लेबस दे अकॉर्डिंगा 76 तू 157 प्लस उच दे वीचो स्लेक्टर ने जडे संटेंस दे लिए इंपोर्टेंट ट्रांसलेशन हा इस दे नाली जडे मोडल टेस्ट पेपरां दे विच ताणू आई हो या 5-4 मोडल टेस्ट पेपरां दे विचो क्लेक्ट कारके संटेंस ओ वाले उना दी ट्रांसलेशन दी वीडियो या लास तक देखना हेलफुल होए गिता डे सेकेंड टर्म दे इक्जाम दी रिवीजन दे ली जड़े तानू इक तानू आणिया पंजाबी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन और इंग्लिश टू प्रेस करना के युदा आइरनिंग कार रई हान प्रेसंट दे वीचा कंटिनिऊज दे वीचा इस कार के अपज जड़ा आई और जी यूद्ग यूज किता नाही ते वर्फ दी फोम लें जड़ी इज यूज किती है ते फादर इज आईरणिग दी क्लोथ क्लोथ के अंदर कपड़े तुसी जड़ा लास्ट ते वर्ड जिद्धा एथे कार रही हान तो पन पता चले कि प्रेजन्ट कंटिनुज दे विच्चा संटेंस तो उस अकॉर्डिंग अपाने जड़े वर्वधी फॉर्म यूज़ के थी आ यानजी यूज़ के था उस तरह तुसी गैसकार साख दें कि केड़े यूज़े वर्वधी फॉर्म लगनिया ते इस दे विच्च केड़ी हेल्पिंग वर्व लगनिया सेकिंड इस प्रमात्मा उपर प्रोसा रखो ट्रस्ट इन गॉड बिल्कुल इज़ी है तां प्रमात्मा उविच्च विश्वास रखो प्रमात्मा उपर प्रोसा रखो मिन्ज ट्रस्ट इन गॉड थर्ड अपने वड्डेयां दी आग्यादा पालन करो अपने वड्डेया फोर्थ जेवकत्रें तो बचो विवेर ओफ पॉकेट्स पॉकेट्स की हंदने जेवकत्रे फोल्थ उसनों जान दियो लेट हिम को बिल्कुल सेंपल है था उसनों जान दियो लेट हिम को षेक्स जल्दी करो means हर्यप अपना जिंद्गी दे विच भी यूज करने की जल्दी करो हर्यप सो जल्दी करो दा हर्यप सेवन्थ इस मैनो तंग ना करो तंग ना करो means don't disturb me don't disturb me एट्स इस ग्रीब दा मजाक ना उडाओ don't make fun of the poor fun की हो गया मजाक, poor होंदा ग्रीब so don't make fun of the poor next अफ वाह ना फैलाओ don't spread remorse remorse की होंदा अफ वाह spread फैलाओ so don't spread remorse 10th है किसे दी चूगली ना करो don't back white anyone anyone हो गया किसे दी back white हो गया अपने को चूगली so अपना sentence बाने गया don't back white anyone don't do not की इसनों short करके लिख्या होया तुसी do not लिखना जाओ तर do not लिख साग देओ short करके लिखना जाओ don't तर don't पास साग देओ don't back white anyone next बक्वास ना करो don't talk nonsense बक्वास की हो गया नोंसेंस so don't talk nonsense नंगे पैर ना चलो don't walk where footed don't walk where footed कि नंगे पैर ना चलो एना sentences दे वीच्चों या जड़ी तानू Punjabi to English आन या इंग्लिश टू पंजाबियाने इस दा मतलब की तानू पता होना चेह दा कि जड़ी तुसी translation कारे पंजाबियान तानू जड़ी जड़ी हेल्थ कि अब हेल्थ हो गया सेहत टेक करे हो गया त्यान सो टेक केर आफ यूर हेल्थ समा बरवाद ना परो don't waste time वेस्ट के हंदा बरवाद बरवाद इंग्लिश अपने कर होगी वेस्ट समा हो गया time so don't waste time next है समेदा सही इस्तेमाल करो make proper use of time make proper use of time खब्य हाथ चलो keep to the left खब्य हाथ चलो दी जड़ी इंग्लिश आपने कर किया keep to the left पुलिस नू बुलाओ उन बुलाना की किन्दा call call the police अभ्यास करो अभ्यास किन्दा practice so do practice अभ्यास करो दे जड़ी इंग्लिश आपने कर किया practice किन्दा अभ्यास so do practice अपना कम आप करो do your work yourself अपना कम आप करो do your work yourself जे तानू लिख्या आजी कि do your work yourself तान तुसी जड़ी इस दी पंजाब भी लिखनी होईगी अपना कम आप करो next है अपना त्यान रखो take care of yourself जे तानू पुछे जारे अपनी सेहदा त्यान रखो तान तुसी लिख्या सी take care of your health उन्हे नहीं पुछले कि अपना त्यान रखो उजदा कि यागे take care of yourself 21st है मेहनत करो work hard विल्कुल इजी मेहनत करो work hard 22nd है सूरस डूब गया है the sun has set ये जड़ा अपना present perfect यूज होया आपने को लेक्टे संटेंस the sun has set ये सूरस डूब गया है हो चुक्या कामा है इस करके पर जड़ा present perfect दर लगाया helping work the sun has set 23rd हलकी जी हवा चलनी शुरू हो गई है हो गई है हो चुकी है यूज कर रहे हैं अपना present perfect a light wind has started a light wind has started blowing blowing के उन्दा वगना चलनी so इदा full sentence हो गया अपना a light wind light हो गया हलकी a light wind has started blowing wind हवा light hulky blowing वगना चलना a light wind has started blowing next is मैंनू एह किताब चाही दी है I want this book want के हो दा चाना की मैं चाही दिया मैं चाही दा हाँ मैं चाही दी हाँ so मैंनू एह किताब चाही दी है I want this book इस बुक मीन्ज एहे किताब सफोल्ट संटेंस इस I want इस बुक 25 इस मैंनो स्कोल जान विच देरी हो गई है I am late for school I am late for school Next इस ए बहुत ही दिल्चस्प कहानी है हम दिल्चस्प की हंदा interesting कहानी, स्टोरी सपना संटेंस से जड़ा बहुत लग्या है ता very use करना पाने संटेंस अपना बन गया This is very interesting story इह बहुत ही दिल्चस्प कहानी है This is very interesting story माली पोध्यान पानी दे रहा है The gardener is watering the plants माली पोध्यान पानी दे रहा है कम कार रहा है continues लिया सो इप्रेजन continues है अपना कि जैं मार दे वी चोई चीज लगेगी नाल आयान जी यूज होगा सो अपना संटेंस बन्या The gardener is watering the plants पोध्यान पानी दे रहा है 28th is ओ कहीं कंटे लगातर काम कर सकदा है कपैस्टिया उस दी कर सकदा है जित्थे सकदा है वर्ड यूज हो रहा है क्यों कंटे जड़ा लगातार लगातार दा की लिखला है कंस्टेंटली कंटिनियूसली भी कार सकदें तुसी He can work कंस्टेंटली फोर मैनी आर्स कईं कंटे ले रेखा मेरी मनपांदी अभिनेत्री है अभिनेत्री के हंदा एक्ट्रेस सो रेखा इस माई फेवरेट मनपांदी फेवरेट रेखा इस माई फेवरेट एक्ट्रेस थर्ट्य अथी सिग्रेट पीना सेहतली हानिकार कह है इता पनुहार थांते लिखया मिली जान्दा सारे अनुपती होगा स्मोकिंग इस इंजिरियंस टू हैल्थ सिग्रेट पीना सेहतली हानिकार कह है स्मोकिंग इस इंजिरियंस टू हैल्थ 31st ओ अनाथ C पास्ट दे विच गल हो रिया C लगाया सो यदा इत्यापा यूज करना हां जी पास्ट पास्ट संटेंसस विच थे अपना यड़ा वाउज वर्च चूज जूज करांगे C लगाया होया He was an orphan orphan के हंदा अनाथ सो वबल साउंड तो स्टार्ट अवर्ड इस करके पर यड़ा and यूज किता He was an orphan 32nd देहेज दी प्रथा समाज उपर इका कलंक है देहेज के हंदा डोरी सिस्टम प्रथा हो गया सिस्टम डोरी हो गया देहेज So डोरी सिस्टम is a कर्ज ओन दी सोसाइटी कलंक लिए न यूज किता कर्ज डोरी सिस्टम is a कर्ज ओन दी सोसाइटी society की हो गया समाज Dory system is a curse on the society ओह उमर विच मेरे तो वड़ी है वड़ी है She is older to me in age उमर विच दस है in age किता पा She is older to me in age Next is दोने प्रामादी आप switch नहीं बांदी There is no love between the two brothers There is दोने प्रामादी आप switch नहीं बांदी There is no love between the two brothers ओह एक वद्या कलाकार है He is a good artist कलाकार की हो गया Artist So he is a good artist 36 is की तोने मेरे ते प्रोसा नहीं Don't you have trust in me अप a question आस्क कर रहा है So helping of the red आपना start हो रहा Don't Don't you have trust in me जो गजदेहानों वर्स देनी एक मुहा अवरेदी तरह हो गया So एदी जड़ी ट्रांसलेशनाओं की word to word नहीं होएगी Change होके होएगी So walking dog seldom white एक कहावता Walking dog seldom white जो गजदेहानों हो वर्स देनी Grieve the baddwa कदे नालो Don't invite the curse of the poor Grieve the baddwa कदे नालो Don't invite the curse of the poor Next is इस सडक दी मुरमत नहीं कित्ती गई This road has not been repaired This road has not been repaired Next is 40th जे हो जया बिजोगे ओ हो जया ही कटोगे जां जे हो जया करोगे तेहा परोगे एवी कहावती तरह है So इस नो जड़ा पा चेंज किता As you saw, so shall reap As you saw, so shall reap की मैं तो अड़ा इंतजार करा Question ask किता So should I wait for you Should I wait for you Last ते विच Question mark जुरूर लगाना जीते Question पुछे गया Next is एक ता विच बल है Union is strength Strength के अंदा बल एक ता विच बल है Union is strength 43rd शेहर विच डेंगू फैल रहा है Dengu is spreading in the city इससे तरह जीतान कोई Whole question पूट किता जा रहा कि Omicron is spreading in the city ता जड़ा Omicron शेहर विच फैल रहा Omicron शेहर विच फैल रहा इतने अपनों कहता कि शेहर विच डेंगू फैल रहा है Dengu is spreading in the city Next, विद्या मनुख नू सोजी दिन्दी है मतलब उसनू सोच्चंदी पावर देरिया Education gives man a thinking power सोच्चंदी सम्रत्था देरिया जड़ी education आ विद्या So, education gives man a thinking power पड़ाई विच मान लगाओ Concentrate on your studies Concentrate केंदा त्यान लगाना मान लगाना Concentrate on your study Next is की तुसी ग्रीबबान दी मदद कारते हो Do you help the poor यह भी question पूट कार ले है Last day विद्या तुसी question मान की ज़रूर लगाना Do you help the poor की हवाई जात्रास रखेता है जड़ा word जड़ा की तो start आ जड़ी उसके Do is am यार कुछ भी जड़ा तुसी यूज कार रहे हो उसनों जड़ा first subject बना देना First number दे यूज कारना Is traveling by air safe की हवाई जात्रास रखेता है Is traveling by air safe Last day विच Question मान बाहर कुपह नेरा सी बाहर कुपह नेरा सी जड़ा ट्रांसलेशन हो या It was pitch dark outside Outside हो गया बाहर Pitch dark कुपह नेरा CEC इसकार के जड़ा was used गिता पने It was pitch dark outside ग्रीबान दी साहेता करो Help the poor ग्रीबान दी साहेता करो Help the poor ए पत्तर पोस्ट करो Post this letter एहे पत्तर पोस्ट करो Post this letter एहे पत्तर दा क्यों हो गया This letter post बीच्चों ही ला ला Post this letter जानवरान ना मारो Don't kill animals Kill होंदा मारना Animals होगे जानवर Don't kill animals कदे अगनाल ना के डो Never play with fire कदे दे जड़े इंगलिश अपने कोल होंदिया Never So this sentence जड़े अपने translation होगी Never play with fire अगनाल ना के डो Next is अपने अध्यापकांदा कैना मनो Obey your teachers परना पनिकोल है गा सी अपने वड्ड्यापकांदा कैना मनो अपना किता सी Obey your elders अध्यापका के हा So Obey your teacher Next is 54th और साउंबार तो नावल लिख रही होवेगी यूज कार देऊ शी विल है बिन फिक्चर दी विच लिख है जा रहा है शी विल है बिन राइटिंग दी नॉवल सिंस मन्डे 55th उसदे रेलवे स्टेशन ते पहुंचन तो पहला ही रेल गड्डी रवाना हो गई मतलब कि जो तो दा को पहुंच रहा है गड्डी जा चुकी सी इस तर जड़ा अपने कोल है दी ट्रेन हैड लेफ्ट पास्ती गाला सो हैड यूज किता दी ट्रेन हैड लेफ्ट बिफोर पहला बिफोर ही रिच दी स्टेशन कि रिच दहुंदा पहुंचना दी ट्रेन हैड लेफ्ट जा चुकी सी विफोर ही रिच दी स्टेशन उस दे रिच देशन ते पहुंचन तो पहला नेक्स दी डाक्टर उन तो पहला ही म्रीज दी मत हो जावेगी कि दाक्टर आएगा और ये म्रीज दी जड़ी डेथ हो जाएगी एवी जड़ा अपने कोल है future cancer so the patient will have died the patient will have died before the doctor come before the doctor come 57th is उसने अपना फर्ज निबाया he has done his duty he has done his duty उसने अपना फर्ज निबाया 58th ओकाल इस समे दिल्ली जा रहा है जाएगा जा रहा है दिगाल हो रही है मतलब future दिगाला he will be future continues according जड़ा अपने यूज किता he will be going to Delhi tomorrow at this time कि इस समे कालो हो जा रहा है होईगा दिली he will be going to Delhi tomorrow at this time next ओधो जार दास्तों इत्ते काम कार रहा है इत्ते कि अपने को तो वर्ड यूज हो रहा है मतलब since भी अपने दे विच लिखांगे वर्ड he has been working here since 2010 he has been working here since 2010 2010 तो जार दास्तों next command दा सिर्ण नीमा command जा हंकार कोई भी वर्ड तर्ड तो लिखे हो हो सकता command हंकार दा सिर्ण नीमा ये जड़ी कहावती तरहें भी सो इस दा जड़ा है pride है थर fall command दा सिर्ण नीमा next is कि उसने वोट पा ले है ये वी question put किता जा रहा है इसलिए आपाई लिख रहे हैंगे Has he cast his vote? Has he cast his vote? Last day विच Question mark Next जो तो तुसी station पुझे की rail गड़ी आ गई सी? यह वी last day विच Question पुझे कर लिए Two sentences जड़े add करते Had the train arrived? Rail गड़ी आ गई सी? की rail गड़ी आ गई सी? पास्ट दे विच आ इसकार के अपाई एड़ा Had used किता की तो start सी इड़ा इसकार के Starting दे विच आपाई helping गई गई Had the train arrived? When you reach the station पुझे पुझे इसलिए अपाई एड़ा रिच रिच दे इसकार के When you reach the station तो अड़े त्यार होन तक मैं पाउग बन चुका हूँ मांगा I shall have tied the turban Turban के ना पाउग I shall have been tied the turban By the time you get ready I shall have been tied the turban By the time you get ready ओ टेड़ी खीर है यह भी का कहावती तरह He is a hard nut to crack He is a hard nut to crack Next is आउशेर करन चलिए Let us go for a walk आउशेर करन चलिए Let us go for a walk सक्त मेनत सफलता दी कुझी है Hard work is the key to success सक्त मेनत सफलता दी कुझी है Hard work सक्त मेनत की हो गया Hard work सफलता सक्सेस कुझी की So इसनों जोड के अपना जड़ा संटेंस बन दा Hard work is the key to success ओ शायद आजावे He may come today जिते शायद वर्ड यो सुन्दा हो थे अपा mostly यह ड़ा मे यूज़ कार देया कि मे भी हो सक्दा So शायद दे लिए अपा मे यूज़ कार देया He may come today कि शायद वर जा जावे 69th मैं जदो स्कूल जामागा मुटे फुटवाल नहीं खेड रहे होंगे Future दी गाला When I go to school मैं जदो स्कूल जामागा When I go to school The boys will not have been playing football The boys will not have been playing football मुटे फुटवाल नहीं खेड रहे होंगे Last one is मैं जदो कर पुच्चांगा माताजी खाना नहीं बना रहे होंगे The mother will not have been cooking When I reach home की जदो मैं कर पुच्चांगा When I reach home The mother will not have been cooking माताजी खाना नहीं बना रहे होंगे When I reach home जदो मैं कर पुच्चांगा ACG Translation 4 plus 2 class second time दे इक्जाम दी रिवेजन देली Thank you students for watching video Please like and share video and subscribe our channel for more videos